Hello friends, welcome to the channel Solution. हम आज लास्ट दो टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि है storage condition of radiopharmaceuticals and its application in pharmacy. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो और इसमें हमारा पहला टॉपिक रहेगा storage condition and precautions of radioactive substances. यानी कि अगर कोई radioactive सब्सटेंसेस हैं तो उन्हें हम किन कंडीशन में स्टोर करके रखते हैं, उनके स्टोरेज के दौरान हमें क्या-क्या Precautions रखने पड़ते हैं, साथ ही हैंडलिंग हम उसकी कैसे करते हैं, इसी के बारे में हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे वन बाय वन हम एक एक पॉइंट कवर करते जाएंगे। इसमें हमारा पहला पॉइंट है it should be handled with forceps and direct contact should be avoided. कोई भी अगर radioactive सब्सटेंसेस को अगर हम हैंडल कर रहे हैं तो इसे हमें फोर्सेप की मदद से हैंडल करना है और साथ ही हमें क्या करना है, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट को अवॉइड करना है। हम डायरेक्टली उसे नहीं छुएंगे, हम फोर्सेप्स की मदद से उसे टच कर सकते हैं। इसका सेकेंड पॉइंट है Any substances which is taken internally, food, drinks, etc. should not be carried out in labs where radioactive materials are used. तो ऐसे सब्सटेंसेस जिसे हम खाते हैं इंटरनली, हम जिसे इंटेक करते हैं, जैसे कि खाना हम खाते हैं, टिफ़िन खाते हैं, अगर हम पानी पी रहे हैं या कोई भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, तो ऐसे खाने पीने की चीज़ों को हम लैब्स में नहीं लाएंगे। ऐसे लैब्स में जहां radioactive मटेरियल का यूज़ किया जा रहा है या फिर ऐसे जगह जहाँ पर उसे स्टोर करके रखा गया है, क्योंकि radiation वो कंटिन्यूसली रिलीज़ करते रहते हैं। तो इससे क्या होगा, अगर हम फूड मटेरियल रखेंगे या कोई पीने की चीज़ वहाँ पर रखेंगे तो वो radiation उसमें भी चले जाएगा, फूड मटेरियल है या फिर जो ड्रिंक है वो उसे ऑब्जॉर्व कर लेंगे और इससे हमारा जो भी फूड है वो कंटेमिनेट हो जाएगा। ऐसे फूड को जब हम इंटरनली टेक करेंगे तो वो हमारी बॉडी को इफेक्ट करेंगे। इसीलिए ऐसे लैब्स जहाँ पर radioactive मटेरियल को रखा जाता है या यूज़ किया जाता है, वहाँ पर किसी भी तरीके के खाने के चीज़ों को या फिर पीने की चीज़ों को यूज़ नहीं करना है, ना ही वहाँ उसे अंदर लाना है। इसका नेक्स्ट पॉइंट है must wear protecting clothes, shields etcetera while handling these materials. तो जब भी हम radioactive मटेरियल को हैंडल करें तब हमें क्या-क्या करना है, प्रोटेक्टिंग क्लॉथ्स पहनना है। जैसे आपने टीवी वगैरह में भी देखा होगा जहाँ radiation होते हैं वहाँ पर मेनली क्या होता है, एक radiation से बचने वाला स्पेशल कपड़े आते हैं, हम उसी को यहाँ पर पहनेंगे। इसके अलावा शील्ड वगैरह अगर हमारे पास है तो वो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। इसके अलावा ग्लव्स वगैरह भी हमें यूज़ करना पड़ेगा जब भी हम किसी radioactive मटेरियल को हैंडल करें। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें it should be labelled in container with shielding. Radioactive material को हम स्पेशल कंटेनर में रखते हैं, साथ ही उसमें लेबलिंग करके रखते हैं कि ये मटेरियल radioactive है, ताकि कोई भी पर्सन उसे डायरेक्टली टच ना करे और वो अलग से आइडेंटिफाई हो पाए। इसीलिए हम जिस कंटेनर में radioactive मटेरियल को स्टोर करके रखेंगे उसे हमें प्रॉपरली लेबल करके रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें storage should be maintain constantly.
जहाँ पर हम radioactive मटेरियल को स्टोर करके रखेंगे उस, उस स्टोरेज को हमें प्रॉपरली मेंटेन करके रखना है। कंटिन्यूसली हम उसमें नज़र बना के रखेंगे कि कहीं ज़्यादा radiation तो इमिट नहीं हो रहा है, जितना भी radiation वहाँ पर इमिट हो रहा है वो एक टॉलरेबल क्वांटिटी में है या नहीं, ये सारी चीज़ों को हम कॉन्स्टेंटली यहाँ पर मॉनिटर करेंगे। नेक्स्ट चीज़ है इसमें dispose should be done with great care to animal and environment. जब भी हमें किसी radioactive मटेरियल को डिस्पोज करना हो, डिस्कार्ड करना हो या फेंकना हो, तब हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। हम उसे ऐसी जगह पे ना फेंकें जहाँ पर एनिमल्स रहते हैं या उनको किसी तरीके का डायरेक्टली वो उससे नुकसान हो। साथ ही हमें इन्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए भी ऐसे मटेरियल्स को डिस्पोज करना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें area where radioactive material are used should be monitored. तो ऐसे एरिया जहाँ पर हम radioactive मटेरियल का यूज़ कर रहे हैं या फिर उन्हें हम स्टोर करके रखें हैं या कहीं रिसर्च वगैरह में हम उसे यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसे एरिया को कंटिन्यूसली मॉनिटर करना ज़रूरी होता है। अगर हम कंटिन्यूसली मॉनिटर नहीं करेंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि उस लैब से वो मटेरियल बाहर निकल जाए, उसकी जो radiation है वो आसपास के एरिया को कंटेमिनेट कर दे। इसीलिए ऐसे एरिया को आइसोलेटेड भी बनाया जाता है, साथ ही इसे कंटिन्यूसली मॉनिटर में रखा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें आपका Care should be comply with national regulations for protection against ionizing radiation. ये जो radiation होते हैं इनको स्टोर करने के लिए और इन्हें यूज़ करने के लिए अलग से रेगुलेशंस होते हैं, जिसे हम कहते हैं national regulation for protection against ionizing radiation. ये हर कंट्री के अपने अपने रेगुलेशंस भी हो सकते हैं, जिससे हम क्या करते हैं किसी भी radioactive मटेरियल को उस कंट्री में स्टोर करके रखते हैं या उसका यूज़ करते दौरान हम उन रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं, जिससे किसी भी तरीके का हार्म किसी भी ह्यूमन को ना हो, ना ही इन्वायरमेंट को हो और ना ही एनिमल को हो। सेफली हम क्या करें, उस radioactive मटेरियल को हैंडल कर पाएँ। तो ये हमारे कुछ Precautions और storage कंडीशन थे जिसमें हम किसी भी radioactive मटेरियल को रखते हैं। अब इसमें हम अगला टॉपिक पढ़ेंगे एप्लीकेशंस। हम ये जो इतने सारे radioactive मटेरियल के बारे में पढ़े, रेडियो एक्टिविटी मेजरमेंट के बारे में पढ़े, कंपाउंड्स के बारे में पढ़े, तो इनका यूज़ कहाँ किया जाता है Pharmacy में, मेडिसिन के पर्पस में इनका यूज़ कहाँ कहाँ है, उसी को हम अभी देखेंगे। तो एप्लीकेशन में अगर हम देखें तो ये है आपका pharmaceutical application of radioactive substances. अब ये जो radioactive सब्सटेंसेस है इनका पहला यूज़ हम देखेंगे treatment of cancer and tumour. Radiation therapy सबसे ज़्यादा कैंसर में यूज़ होता है, या आप अपने डेली लाइफ में भी सुनते होंगे कि कैंसर को ट्रीट करने के लिए radiation थेरेपी का यूज़ किया जा रहा है। तो सबसे ज़्यादा यूज़ इसका कैंसर और ट्यूमर के ट्रीटमेंट में किया जाता है। इसमें हमारा पहला कंपाउंड होता है अमेरिसियम 241, कैलिफोर्नियम 252, CO 60 यानी कि कोबाल्ट 60। यहाँ पर CO मतलब कोबाल्ट है, कोबाल्ट है ये।
Cobalt 60, gold 94, iodine 125। तो ये जो ऊपर के चारों कंपाउंड्स हैं, अमेरिसियम 241, कैलिफोर्नियम 252, कोबाल्ट 60 और गोल्ड 94, ये जो चारों कंपाउंड है इनका use as a anti neoplastic agent किया जाता है। एंटी नियोप्लास्टिक एंटी कैंसर का दूसरा नाम होता है, इसका मतलब होता है एंटी कैंसर या एंटी ट्यूमर ड्रग, ठीक है। तो ये उसी का दूसरा नाम होता है। तो ये जो चारों कंपाउंड्स है इनका use as a anti neoplastic agent किया जाता है। और ये जो आयोडीन 125 है यूज्ड इन प्रोस्टेट और ब्रेन कैंसर। तो ब्रेन कैंसर जब होता है तब उसके ट्रीटमेंट में हम आयोडीन 125 का यूज़ करते हैं। इसमें हमारा सेकंड है ट्रीटमेंट ऑफ थायराइड डिजीजेस। हमने आयोडीन के बारे में पढ़ा था आई वन थ्री वन के बारे में, सोडियम आयोडाइड 131 जिसको radioactive आयोडीन भी कहा जाता था। तो ये, अ, हम वहाँ पर भी पढ़े थे कि ये जो आयोडीन है इसका यूज़ मेनली हम थायराइड डिजीज़ में करते हैं। तो मेनली थायराइड डिजीज़ के ट्रीटमेंट में आयोडीन 131 को लिया जाता है, ठीक है। ये जो आयोडीन 131 है used for treatment of thyroid cancer, hyperthyroidism etcetera. तो थायराइड का अगर कोई कैंसर हो तब हम आयोडीन 131 का यूज़ करते हैं। इसके अलावा हाइपरथायरॉयडिज्म के केस में भी इसका यूज़ किया जाता है, थायराइड डिजीज़ के डायग्नोसिस में भी इसका यूज़ किया जाता है और ट्रीटमेंट में भी हम इसका यूज़ करते हैं। ये जो सारा चीज़ है ये हम डिटेल में सोडियम आयोडाइड वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है इसमें हमारा थर्ड है ट्रीटमेंट ऑफ अर्थराइटिस। अर्थराइटिस को ट्रीट करने के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं radioactive मटेरियल्स का। अर्थराइटिस यानी कि जॉइंट्स में जो इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है, अर्थराइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन इन जॉइंट्स, हड्डियों के बीच में जो जॉइंट्स होते हैं हमारी बॉडी में, उसमें जब इन्फ्लामेशन होता है उसी कंडीशन को बोला जाता है अर्थराइटिस। और इसके ट्रीटमेंट में भी हम कुछ radioactive मटेरियल का यूज़ करते हैं। तो इसके एग्जाम्पल में आपका एर्बियम 169, इसका यूज़ किया जाता है आपके ट्रीटमेंट ऑफ अर्थराइटिस में। इसमें लिखा हुआ है for relieving arthritis pain in synovial joints. तो जो बॉडी में साइनोवियल जॉइंट्स पाए जाते हैं, जब वहाँ अर्थराइटिस का कंडीशन हो यानी उन जॉइंट्स में जब इन्फ्लामेशन हो, तो इस कंडीशन में हम एर्बियम 169 का यूज़ यहाँ पर करते हैं। नेक्स्ट है इसमें हमारा फोर्थ डायग्नोस्टिक Radiopharmaceuticals. तो ये ऐसे radiopharmaceutical होते हैं या ऐसे radioactive मटेरियल होते हैं जिनका यूज़ मेनली हम डायग्नोसिस में करते हैं, ठीक है। इसके पहले जो था तीनों ये ट्रीटमेंट में यूज़ हो रहा था और ये जो अभी ये फोर्थ पार्ट है इसका वो डायग्नोसिस में यूज़ होगा। तो अलग-अलग डिजीज़ के डायग्नोसिस में भी radioactive मटेरियल का यूज़ किया जाता है। इसमें हमारा पहला कंपाउंड है अमोनिया एन थर्टीन इसका यूज़ किया जाएगा injection used for diagnostic coronary artery disease. तो जब कोरोनरी आर्टरी डिजीज हो तो उसके डायग्नोसिस में इंजेक्शन यूज़ किया जाता है जिसमें आपका अमोनिया एन थर्टीन भी होता है। नेक्स्ट है इसमें आपका क्रोमियम 51, ठीक है, in diagnosis of pernicious anaemia. Pernicious anaemia के केस में उसको डायग्नोज करने के लिए क्या किया जाता है, क्रोमियम 51 का यूज किया जाता है। थर्ड है इसमें आपका holmium 166, diagnosis and treatment of liver tumour. Liver tumour, liver में जब ट्यूमर हो तब उसके ट्रीटमेंट में और डायग्नोसिस में दोनों में हम होल्मियम 166 का यूज करते हैं। नेक्स्ट कंपाउंड है इसमें iodine 125, used diagnostically to evaluate the filtration rate of kidneys. Kidney का काम क्या होता है, फिल्टर करना, ब्लड को वो फिल्टर करता है, जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसको किडनी क्या कर देता है, फिल्टर कर देता है। तो ये जो फिल्टरेशन का प्रोसेस होता है उसको इवेल्युएट करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, आयोडीन 125 का यूज़ यहाँ पर किया जाता है। तो एज अ डायग्नोस्टिक एजेंट भी आयोडीन 125 का यूज़ यहाँ पर किया जाता है। इसके पहले हमने यहाँ पर भी पढ़ा था आयोडीन 125 जिसका यूज़ किया जा रहा था ब्रेन के कैंसर में, और डायग्नोस्टिक पर्पस में यहाँ पर किडनी रेट का जो फिल्टरेशन रेट है उसको इवेल्युएट करने के लिए हम आयोडीन 125 का यूज़ यहाँ पर करते हैं। तो ये थे हमारे दोनों टॉपिक्स और इसी के साथ हमारा यूनिट 5 यहाँ पर ख़त्म होता है। आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thank you so much for watching this video.